हेलो गाईज आज हम बात करेंगे बोड़ा फोन और आइडिया की और ये परफेक्ट एग्जाम्पल है कि कैसे न्यू रिटेलर्स को फसाया जाता है न्यूज द्वारा वेल न्यूज फैलाई गई की आज गौवर्मेंट बहुत अच्छा रिलीफ पैकेज देने वाली है और इसे 5 से 9 तक लेके जाया जाता है और जिन लोगों ने इसको उपर बाई किया है 8.50 से वो फस गए इसलिए मैं बोलता हूँ कि आपको न्यूज पे कभी ट्रेड नहीं करना चाहिए हमेशा चार्ट देखना चाहिए और मेरे कुछ सवाल है अगर आप जबाब दे सकें देन आप इसमें इन्वेस्ट करें वेल गवर्मेंट रिलीफ पैकेज दे देती है बहुत अच्छा है यह उपर जाएगा बट उसके बाद क्या फ्यूचर क्या दिखाई देता है प्रमोटर्स एक भी रूपीज डालने के लिए तयार नहीं है क्या न्यूज आई कि प्रमोटर्स एक भी रूपीज एक्ट्र ले रहे हैं क्यूंकि उनको services अच्छी लगने लगी है जब तक ground work कुछ नहीं होता जब तक आपको यह बाई नहीं करना चाहिए बट आपको अगर news पे बाई कर रहे हो तो आपको पता होना चाहिए कि कब बाई करना है और बेचना है वेल लोग फस जाते हैं उनको पता नह होता कि कब बाई करना है और जब बाई करते हैं बहुत लेट हो चुके हैं होते हैं या पहले बाई कर लिया है profit भी अच्छा हो गया है बट उन्हें पता नहीं होता कि sale कब करना है then वो उसी price पे आ जाते हैं तो इसलिए मैं हर videos बनाता हूँ आपको help करने के लिए आप मेरी पिछली videos देखिए जिसमें बताया है कि आपको कहाँ पर buy करना है और कहां पर sell करना है और मैं एक playlist बनाऊँगा जिसमें आपको बताऊँगा कि कहाँ होते हैं जिससे आपको फायदा होगा अगर आपको profit नहीं होता है तो unsubscribe और किसी और का channel subscribe करें जिससे आपको profit हो well अगर आप new हो तो मैं बोलूगा कि आपको news पे कभी कोई भी stock buy नहीं करना चाहिए आपको learn करना चाहिए then buy जब आपको market sentiment पटता पडए anyways वीडियो अच्छी लगए हो तो like, share, subscribe